नौवी की समाजी विज्ञानी क्लास में आपका बहुत स्वागत है बिटा मैंने आपको समाजी विज्ञान में सम्विधान तो आपको दक्षना अफ्रीका का सम्विधान के बारे में बताया भारती सम्विधान के बारे में बताया और सम्विधान कैसे बना लेकिन पिटा परिच्छा से उपयोगी कुछ प्रश्न है जो आप आज हल करोगे और उनको आप देखो तो भारती संभिधान कैसे पारित हुआ कैसे लिखा इसमें रंगभेद क्या था तो सबसे पहले रंगभेद क्या था तो दक्षिन आफ्रिका का जब सम्भिधान हुआ तो उसके लिए अंदोलन चला तो उसके रंगभेद सबसे मुख्रेकारण था रंग भेर दक्षण आफरिका की सरकार में मतलब जो थी वो 1948 से 1989 की बीच में काले लोगों के साथ नसली लगाव और खराब व्योहार करने वाली सासन व्यवस्था थी मतलब वहां पर रंग भेर तो रंग भेर के अधार पर वहां पर काले लोग गोरे लोग दो वर्गों मतलब उनको भेर भाव की द्रस्ती से देखा रहा था पर दूसरा प्रश्ट है संभिधान क्या है तो देश का संभिधान क्या है देश का सरवोच कानून होता है संभिधान मतलब जो संभिधान में सरवोच कानून संभिधान कैसमें राजनेतिक और समाज को चलाने वाले मालन मतलब जो राजनेतिक और समाज को चलाने वाला ये मौलिक कानून होता है फिर उसके बाब में संभिधान संसोधन क्या है तो इसमें संभिधान संसोधन में देश की सरवोच्च विधाई संस्था द्वारा उस देश के संभिधान में किये जाने वाला बदलाव मतलब संभिधान को संसोधन कहलाता है आपको मतलब संभीधान से सोधन कैसे होता है तो जो बहाँ सरवच सबसे पहले सरवच विधाई द्वारा संभीधान में किये जाने वर वद्लाव को मतलब उसको पहले आप मतलब सोधन में क्या किया आता है पारिक किया जाता है उसके बार उसमें बग्जाओं किया जाता है पिर यह संबिधान क्रस्ताओं से क्या आ सै है मतलब संबिधान का पहला कत्न है जिसमें कोई भी देश अपने संबिधान की बुन्यादी मुल्यों और अवधार्णाओं पत्ता जो संविधान की बुन्यादी मुल्यों और अवधार्णाओं को कहता है इस प्रस्थ कंधं से कहता है अबला महां का संविधान प्रस्थावन कैसे कैसे उसको क्या कर सकते हैं व्यक्त कर सकते हैं पिर संभिधान की प्रस्तावना के लिए किस देश में संभिधान लिया गया है तो जो संभिधान की प्रस्तावना को किस देश से तो जो अमेरिका संभिधान की प्रस्तावना से प्रेड़ना लेकर ये संभिधान बना है जो अमेरिका का संभिधान है उसकी पिर्ड़ा से पिर भारती संभिधान कब लागू हुआ और इसकी याद में कौन सा रास्तिये पर मनाते हैं मैंने आपको एक बार पहले ही बताया था भारती संभिधान 6 जन्वरी उन्नेशो पाट के अंतरगत भी पढ़ा था 26 जन्वरी 1950 को अपना संभिधान क्या हुआ लागू हुआ और इसी दिन की याद में हम हर वर्ष प्रती वर्ष 26 जन्वरी को गर्दत्र दिवस के परवे के रूप में इसे अपन राश्टी पर्वे के रूट में क्या करते हैं मनाते हैं तो भारती संभीधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ और इसकी किसी याद में हर वर्ष 26 जनवरी करते दिवस राश्टी पर्वे के रूट में क्या करते हैं इसको मनाते हैं परिच्छा के ड्रस्टी से बेटा दो नमबर की छोटे-छोटे प्रश्ण है आप इनको अच्छे से याद करोगी ना तो शागरवेद क्या है संभिधान क्या है संभिधान शंसोधन क्या है संभिधान प्रस्ताव क्या है यह संभिधान प्रस्तावन मतलब किस डेस के से लिय जास्टी पर्व की रूट में बनाती है तो 26 जन्वरी 1950 को अपना देश क्या हुआ अपने सम्मीधान लागू हुआ और हम इसे गड़तंत्र दिवस्तास्टी पर्व की रूट में क्या करते हैं इसके बाद है पेटा धोक्तांत्रिक बाद स्वतंत्र समाज के संदव में नेंस मंदेला पतला जो नेंसन मंदेला थे उनके क्या विचार थी तो लोक्तांत्रिक बाद समाज के विचार में नेंसन मंदेला का विचार था उन्होंने लोक्तांत्रिक बाद समाज के विचार में मंदेला का महत्वत है कि वो प्रभुत के आपनोंने क्या किया संधर्स किया औ और अश्वेत प्रभुत्त का उन्होंने क्या किया व्रोध किया मैंने एक ऐसा लोग तांत्रिक और स्वतंत्र समाज की कामना की है जिसमें सभी लोग को मतलब जो सभी लोग हैं कैसे रहें पुरा मिलजूल कर रहें और सब एक समाल अश्वेत रहना पाना चाहता हूँ और अगर जरुवत पढ़े तो इस आदर्श के लिए अपनी मतलब अपने प्राणवी जानवी देने को त्यार हूँ और रंग भेट की उसने बागनों है मतलब जो लोगतांत्रे को अगस्था थी उसके संदर्ण में अपना गैंसल मंडिला के विचार थे वो सबको चाहते थे उसे मिलजूल कर रहें सब एक साथ रहें मतलब और एक स्वतंत्र समाज के उन्होंने क्या की थी? कामना की थी उनका मतलब लोगतांत्रे को समाज की तर्था किया हो प्राणदी की? बिति अंदेन में लैंसर मंडेना की क्या थे विचारती फिर रंगभेत से क्या आसए हैं रंगभेत नंभषरी भेधवाव पर आधारत विबस्था का नाम है और वत्क जो रंगभेत था वो क्या था अधारित ववस्था का वत्ता जो नसली प्रेदभाव थे उसके दक्षणाफिका के विस्थो पतर जो था वापत विशेस तोर पर चलाई गई दक्षणाफिका का ये ववस्था पूरे युरोप को गोरे लोगों ने लाग ती थी मतब रंगभेट की ववस्था थी वापत द एक डमनकारी थी पहला, परिणावी हुआ उन्होंने गोरों की बस्ती में रहेने, बस्तिलाइक नहीं थी, उन्हें पर wyparmit होने पर ही आप आप काम कर सकते ते मतलब जो वहाँ पर गोरे लोगों की बस्ती में जो रंग वेथ काले लोग वहाँ जाता तो देव वहाँ पर रेल गाड़ी, बस, टैक्सी, पुर्टल, अस्पताल जो जो की जए थी, वहाँ पर सिर्फ गोरे लोगों के लिए थी सारवाजनिक सौचाले तक गोरे और कालों के लिए वहाँ पर एकदम अलग-अलग इंतिजाम थे और कथक करने की दुरस्था को कहा जाता है अतला ये लक्षण आपने कालों में गोरे लोगों की बतार जो गोरे लोगों ने जो किया उसके बलटांग थे फिर काले लोगों वो गोरे लोगों के लिए आरक्षित जगाय के लिए आरक्षित जगाय में क्यों उनके गरजा गुर्जा गुर्वाण पूरवार पर ब्रोद करने का भी अधिकार नहीं थे मतलब जो वहाँ पर आश्रित थे उनको सल्वटब और देज भावपूर व्यवकार करने पर ब्रोद करने का भी अधिकार नहीं था पेह संभीधान का क्या महत्व है? मतलब संभीधान का क्या महात्प है तो पहल संभीधान का महत्प किसी देश का संभीधान उस राष्ट की राजनीती मतलब जो संभीधान है उस देश की राजनीती ववस्ता बुनियादी धाचे पर क्या होती है क्या करती है निधारित करती है मतलब संभिधान किसी देश की बुनियादी ववस्ता और निधारित धाच्यों को निधारित करती है और सम्मिधान में सासन के सभी उसमें क्या क्या होता है लवस्थाभी का भी होती है बेटा कारिपाली का भी होती है और न्यायपाली का भी होती है इनकी सक्तियों का दायत्युका उलेख होता है सम्मिधान में का है में सम्मिधान में संभिधान सासन की राग्रिक मतला नागरिपों के मर्द संब्धों की बीच बेनेमित करता है संभिधान देश में आधर्शों को भी प्रगट करता है संबिधान जनता की समाजिक, राजनेतिक और आर्थिक और प्राकतिक आस्पा वा आकानशाओं पर क्या होते हैं? आधारिक होते हैं फिर उसके बाद है मेटा की संबिधान सभा का परिच्छे दीजिये मतला पिसी देश का संबिधान बनाने का का पर नेतिक और भात की निर्वित किया गया। संबीधान की बैटक पहली बैटक का हुई 9 एसंबल को ही उन्हें चालिस को इसके आइस थाई जो डाप्टर सचितानन सिना थे वो क्या थे उसके आइस थाई अध्यक्ष चुने गए प्रिथम बैटक में फिर दुट्री बैटक को ही संबीधान सभा की दूसरी बैटक 11 बैटक को ही और जिसमें जाप्टर राजन प्रिसांथ थे जो वह स्थाई सदस्य चुने गए पताब उसके स्थाई अध्यक्ष चुने गए वह संबीधान सभा कित्की दो वर्ष 11 माह और 18 दिन की कार अभदी थी पताब जो संबीधान सभा की जो आभदी थी और कित्की थ दो वर्ष 11 माह चोटा सा अब्जेक्टियों कशना आता है वेटाई और 18 दिन की कार अभदी में कुल 11 अधिवेशन में 116 166 166 बैठक हुई तो यह हो गया संबीधान का परिचर पिर है लोगतंत्र ने हमें संबीधान की आवश्यक्ता क्यों है प्रमुकार्ण सपस्ट कीजिए मतलब जो रोफसंत्र है उसका का ना संबीधान कैसा होना साथ है आ अल Rose Licket Do Merci इस प्राकाल से एक किटाभ है संबीधान लिखत्नींयब़ों की एक किताफ होती है किसी राश्ट में रहने पर नागरेक्त समुहुरूप मांते हैं सबिधान सब्च खनुन है किसीatos मै रहने वाले नागरिक मतलब जो किसी भी छेत्र में रहते हैं कि मर्द आपसी संबंध होते हैं सांसा सरकार के बीच में संबंध तैव होता है संबिधान की भूमी का निम्शिक्त होती है जो लोगता संबिधान के सा होता है लिखित किताब होती है इताख है इसे रास्ट में रहने वाले सभी नागर्फों और संब्धों के रुप में इसे मानते हैं संबिधान का सबुच कानूं है कौन संबिधान किसी भी छेत्र में रहने वाले नागर्फों को भी आपसी संब्ध होते हैं वर सांत सांथ सरकार के वीच में क्या करना पड़ता है, संबन्ध तैर होते हैं. वर संबीधान सभा में रहे, सांत रहे, विभिन्य तरह के लोगों के बीज, जरूरी है भरोशा, सहयोग और विकास. संबीधान सपस्ट करता है, सरकारतन कैसे होगा, मतलब किस फैस्दे के लेने का अधिकार कैसे फैस्दे लेने का अधिकार होगा सम्विधान सरकार के अधिकारों को सीमा तय करता है हमें बताता है कि नागरी को क्या अधिकार है सम्विधान अच्छे समाज के गठन के लिए लोगों को कि अखांचा उपोग के वेक्त करता है, तो यह संविधान में लेने के तरका है लोंग के बीच में, उनमें क्या होना चाहिए, आपसी सहलो और भिक्सित भूग सा भी आवश्चक है, सरकार का गठ्ण कैसे हो, इस अपैसले लेने का अधिकार, संविधान सरकार के अधिकारों सीवान तै करता है, और हमें बताता है कि नागरिकों के क्या अधिकार हैं, और संविधान अच्छे समाज और गठन के ले भी आकांचाओं को क्या गठता है? व्यक्त करता है, फिर दक्षनाफिदान के संविधान की प्रमूख विसेश्थाइं लिखने, मतलब जो दक्षना संसे संब्धान में अच्छा संभीधान दुन्या में कभी नहीं था विक्या में 54 अधिकारteング US अधिकार्यों दुनिया में कई संभ्यातन को नई दिये गए साथी हुने ओने फैसला भी किया कि मुस्किन मामलों के समाधान की कोशिश किसी से अलग नहीं किया जाएगा तब सब एक जुट रहेंगे वहाँ बुरे या दुस्ट मानकर बड़तावकिर किया नहीं किया जाएगा उतब इस बात पर सहमती बनी जिसने चाहें जो कुछ किया हो लेकिन अब बुरा हो चुका है उसके बार अब लेकिन अब इस समाधान सबकी भागी दाली से होंगे नहीं सर्मंडिला ने अनुसार दक्षनापिका के सम्मिधान इत्हास पाधर इस दोनों के बातों में एक तरह से पवित्र समझोता है मतलब हम दक्षनापिका के रूप में एक दूसरे को यह वादा करते हैं मतलब हाँ के लोगों लेंजल मंडेन ने सबको एक सपद दिलाए कि हम एक दूसरे से यह वादा करते हैं कि हम रंग भेदी दमनकारी इत्यास को फिर से नहीं दोहराएंगी और इस बात पर इतना ही नहीं अपने देश के लिए सभी लोगों दोहरा वास्तिरी करतों साजा करने की खोशना की और श्वेत और आश्वेत इस्त्री और प्रिश्ट देश्पून रूप से हम सभी पता क्यान है हम सभी एक हैं पर पिर है भारती समयधान की क्याव से इस्ता है तो भारती समयधान की से इस्ता है सबसे पहला कारण हे इसका ये पहला है लिखित भारती सम्मिधान कैसा है? लिखित और निर्मित सम्मिधान है अप्ताव यहां का सम्मिधान कैसा है? यहां का सम्मिधान है लिखित है और यह ब्रिटिस की भारती आलिखित नहीं है इसका जो सम्मिधान है वारती आलिखित है दूसरा है यह फिर है ये दूसरा, दूसरा कारण है संपूर्ण प्रभुत संपन्न लोगतांत्रिक गणलाज बतलब जो वहाँ पर संपूर्ण मतलब संपूर्ण प्रभुत संपन्न अर्थ भारत अपने आंत्रिक और वाह मामलों में मैं सरवोच सकती रखता है, लोकतांत्रागुन का आसा है, यहाँ पर भारत में राज सभा, यहाँ पर गणराज भी है और राज का प्रधान जन्ता की प्रतिनी दित्तु का निर्वाचित रहती भी, यहाँ का राजा है वो जन्ता से निर्वाचित है पिर है संसदी शासन प्रणाली, यहां कि संसदी शासन प्रणाली भी कैसी है, भारती संसदी प्रणाली अपनाई जाती है और यहां पर सेंबैधानिक प्रधान राष्टपती होता है, जो यहां का संसदी संबैधानिक होती है और इसका सलवर्च कोन होता है राष्ट्रपती होता है और वास्तिविक इसमें मंत्री परसित की क्या होती है मतलब जो वास्तिविक ता होती है वह जो वास्तिविक ता सस्टता होती है वा किसकी होती है मंत्री मंदर की बोती है अंस्ता लचिला और अंस्ता कटोर भारत का संविदान अंस्ता लचिला भी है और कटोर है यहां मूल अधिकारों की ववस्ता है बतब यहां पर सभी को मूल अधिकार प्रावत है संगात्मक सासन परनाली यहाँ पर संगों के मातुम सासन टोडाली की विवस्ता है स्वतंत्र और निस्पक्ष ने आये पाली का भारत के संभिधान में स्वतंत्र और निस्पक्ष ने आये पाली का है फिर राज के नीदी ने दे सकता सर्वों वैस्क मताधिकार और एख्हयरिन क्या है नागरित्स यह लिखित संभिधान जो मतलब जो भारती संभिधान के यह क्या है प्रमुक्तक विशिष्ता तरह बंदान करने का अधिकार प्रवस्ट्री नागरिकार सभी को प्राप्त है तो यह हो गए भार्ती संभीधार की निसेचता है संबिधान बनाने वाले ने भारती संबिधान में संसोधन में प्रस्ताओं कैसा रखा इसपस्ट कीजिए मतलब जो भारती संबिधान है वा सिर्फ मूल्ल का दर्शन का ब्यान भर नहीं है संबिधान मूलों के संस्थगत रूप को कोशिश है भारत का संभिधान कहते हैं, अलिकांस इससरास्टी ववस्थाओं को तैय करने वाला है और बहुत लंबा और विश्रित दस्तावेज है संभिधान की समय समय पर नया रूप देने के लिए बदलाव की आवश्रक्ता पड़ती है भारती संभिधान के निर्माता को लगा कि लोगों की भावनाव के रूप चलना चाहिए समाज में बो रहे बदलाव को दूर नहीं रहना चाहिए और पवित्र स्थाई ना बदलाव कानून के रूप में नहीं देखा जाए इसलिए उन्हें बद्लाव को समय समय पर सामिल करने का प्रस्ताव रखा और बद्लाव का संभीधानी संसोधन कहा कि आदालों ने भार्ती संभीदान के संभोदन के सोरी संसोधन का प्रस्ताओ कैसे रखा इस प्रस्ट कीजिए थो यह संस्थागत रूत में है यह अधिकांस उससा इसकी ववस्ताओं में है समय समय पर इसको नया रूप देने के लिए बदलाव करने के लिए करना भी आवश्चक लग वो तो संबिदान निर्माताव को लगा कि इस लोगों की भाना पर रूप हमें चलना चाहिए और समाज में को रही परिभरतन या बदलाव को दूर नहीं रहना चाहिए और यह पवित्र इस्थाई और ना बदलने वाला कानूं के लिए नहीं देखा लिए बदलाव को समय समय पर सामिदान संसोरन भी कहा जाता है बेटा यह परिच्छा की देश्टी से आपके लिए छोटे छोटे प्रश्मते आप इनको अच्छे से देखोगे और याद करूँए धन्यवाद में चूँए